बात करने वाले IGM vs KWN के बीच में होने वाले आज के पहले CBFS T10 match के बारे में एक एक प्ले का पूरा पूरा एनालिसिस बताऊंगा, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाला है इस मैच का आपको पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन रिस्की प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपको इस मैच ग्रैंड लीग वॉन कराने में मदद कर पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो। आखिरी के चार दिनों में हमारे नौ यूजर्स ने मिनी जीएल का हो तो या फिर ग्रैंड लीग का हो तो विन किया हुआ है, उसका रीजन क्या है, कौन सी टीम में जीत सकती है, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए आए हो, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपके लिए फ्री का लाल बटन, इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। उसके अलावा अगर आपको टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने का तो हमारी खुद की फाइनल टीम से हो, जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच का पैसे लगाऊंगा तो फिर आपको हमारे Telegram Channel को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहाँ पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स सबसे ऊपर पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। नाम ले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन सी टीम ये मैच जीत सकती है। यकीन मानो अगर आपका ये प्रेडिक्शन सही होगा तो सेवेंटी परसेंट कॉन्टेस्ट पैसे ही ऑन कर सकते हो। IGM की टीम ने आखिरी के जो अपने पांच मैचेस खेल रखे हैं ना, उसमें से पांच के पांचों मैचेस जीत करके आ रही है। वही जो सामने KWN की टीम ने आखिरी के पांच मैचेस खेल रखे हैं, चार मैच जीत करके आ रही है, एक मैच अपना हार करके आ रही है। तो मैं आपको यही कहूंगा कहीं ना कहीं आपको IGM के प्लेयर्स को पूरा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करना चाहिए। वहीं अगर मैं बात करूँ इस मैच के पिच रिपोर्ट के बारे में, तो ये जो मैच होने वाला है ना, ये होने वाला है आपको शारजाह के स्टेडियम के ऊपर। यहाँ पे आपको आखिरी के पांच मैचेस में देखने को मिला हुआ लगभग एक सौ सोलह रन के करीब का एवरेज स्कोर, यानी कि काफी ज्यादा आपको हाई स्कोरिंग गेम देखने को मिल रहा है। दोनों ही बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, तो यहाँ पे और भी ज्यादा रन बनने के चांसेस है। बात करें एक एक प्लेयर के एनालिसिस पर, तो सबसे नंबर वन चॉइस आपके लिए यहाँ से रहेगा, जिसका नाम जी मुर्तजा हो गया, अमीर हमजा हो गया। ये दोनों प्लेयर्स को अपनी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग किस भी टीम से मिस करने की गलती मत करना। ये दोनों ही ऐसे प्लेयर्स है जो कि बॉलिंग भी कर सकते हैं और बल्लेबाजी से भी आपको रन बना के दे सकते हैं। जी मुर्तजा जो है दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, लेकिन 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 एक से ध्यान रखना, अमीर हमजा ने आखिरी मैच एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया, उससे पहले भी एक भी ओवर नहीं किया, उससे पहले हर मैच में दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दिया हुआ है, यानी कि पहले मैच एक ओवर फिर दो दो ओवर बॉलिंग पूरा किया। अब क्यों नहीं बॉलिंग कर रहा है? अब इसलिए बॉलिंग नहीं कर रहा है क्योंकि यहां से खिलाया जा रहा है तारिक महमूद को, जो कि दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा है। भले ही नाम बल्लेबाजों में है लेकिन काम आपको बॉलर्स वाला करके दे रहा है, यानी कि दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे रहा है। यही रीजन है कि अब आमिर हमजा को बॉलिंग नहीं मिल रही है, बल्लेबाजी में तीसरे पे आ रहा है, तो आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहेगा। लेकिन मुझे लगता है कि KWN की टीम मैच हार सकती है, तो IGM के प्लेयर्स को हम ज्यादा फोकस करके टीम बनाएंगे। जैसे कि नंबर वन चॉइस आखिरी मैच हमें मेगा क्लीन स्वीप कराने में बहुत बड़ी मदद किया, जहां पे हमने अपनी टीम में कैप रखा था आसिफ खान को, जिसको किसी ने भी नहीं लिया था। वहां पे आपने देखा नाइन्टी टू पॉइंट दिलाया और सीधे सीधे हमारा कैप था और काफी ज्यादा विनिंग कराने में मदद किया। मिनी जीएल तक का लोगों ने हमारी स्मॉल लीग की टीम से जीता हुआ था।
आसिफ खान जो कि बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा, हाई लेवल का प्लेयर और बड़े लेवल के वह मैचेस खेल रखा है और यहाँ पे तीन दिन के मैच के लिए काफी बड़े लेवल का प्लेयर तो लेकर के जरूर चलूंगा। हमीद खान की बात करूं, ये भी आपको बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा, हर बॉल पे छक्के और चौके मारने वाला प्लेयर है। आखिरी मैच हमारा वीसी था और देख सकते हो परफॉर्मेंस इसका भी बहुत ज्यादा हाई लेवल का है। और हमने अपने कुबेरा के दियो पिक में भी लिया था। अब ये कुबेरा के दियो पिक में है क्या, पांच प्लेयर दिए होंगे, उनमें से किसी एक प्लेयर को चूज करना है जो भी आपको लग रहा हो सबसे ज्यादा पॉइंट्स दिलाएगा। और अगर उस प्लेयर ने सबसे ज्यादा पॉइंट्स दिला लिया तो आप ईजिली उस मैच को जीत सकते हो। यानी कि पांच में से जो भी प्लेयर सबसे ज्यादा पॉइंट्स दिलाएगा अगर, तो आप सिर्फ और सिर्फ एक प्लेयर के दम पे जीत सकते हो। यानी कि एक प्लेयर के दम पे आप ईजिली कुबेरा पे बहुत सारे पैसे जीत सकते हो। उसके बाद यहाँ से बात करें संदीप सिंह जो कि बल्लेबाजी में फोर पे आएगा। अगर आपको लग रहा है कि IGM की टीम ये टीम ये मैच वन साइडेड जीतने वाली है तो फिर मैं आपको कहूंगा कि हो सकता है कि संदीप सिंह की बल्लेबाजी ही ना आए, लेकिन ऐसा विकेट कीपर आपको कैचेस पकड़ के भी दे सकता है। सिर्फ 20 बॉल भी अगर मिल गई ना तो आपको 40 के करीब रन बना करके दे सकते हैं, तो मैं इसको लेकर के जरूर चलूंगा। एम हायत आपको बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा, वाई कलीम बल्लेबाजी में तीसरे पे आएगा। उसके बाद यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन में बात करें तो देखो वकास अली जो कि बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा, क्यू अवान आपको बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा। तो ये सारे अच्छा सॉरी वकास अली बल्लेबाजी में तीसरे पे आएगा। क्यू अवान आखिरी मैच में बल्लेबाजी में ओपनिंग करके 33 बॉल पे 86 रन की पारी खेल करके आ रहा है। उससे पहले देख सकते हो यहाँ पे टीवीएस के खिलाफ, उससे पहले बच्चे वो सभी मैचेस में फ्लॉप गया, चार के चारों मैचेस में फ्लॉप गए। और जो IGM के खिलाफ खेला था वहां पर भी फ्लॉप गया था। यही रीजन है कि मैं यहाँ से क्यू अवान को ना लेकर के वकास अली को लेकर के चलूंगा। विकेट कीपिंग सेक्शन में वाई कलीम को लूंगा क्योंकि आखिरी मैच में भी मैंने लिया था। इस मैच एक बार फिर से मैं अपनी टीम में बैक करके चलूंगा और प्लेयर्स को बैक करने से कहीं ना कहीं बहुत सारे बार हमें विनिंग करने का मौका मिल जाता है। और हो सकता है IGM की टीम देखो मैच भी जीतेगी, पहला विकेट अगर जल्दी जल्दी गिर गया ना तो वाई कलीम बल्लेबाज में तीसरे पे आएगा, एक लंबी पारी खेल करके दे सकता है। ये चीज को फोकस करके चलना है। तो वाई कलीम का रिकॉर्ड बहुत ज्यादा शानदार है, तो एक बार फिर से मैं लेकर के चल रहा हूँ। अगर आप जीएल की टीम बना रहे हो, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो, लाखों लोगों के बीच में खेल रहे हो ना, तो एम हायत को लेकर के चलना। जब आपको लग रहा हो कि KWN की टीम में मैं जीत सकती है तो एम हायत आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रह सकता है। आगे बात करेंगे बचे हुए प्लेयर्स। वीडियो के अंदर मैं आपको जो भी टीम बना के दूंगा वो एक इनिशियल टीमों की जो कि टॉस होने से पहले की टीमों की टॉस होने का लाइनअप आने का था आखिरी के पांच मिनट में जो भी हमारी खुद के फाइनल टीम होगी इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए आखिरी के पांच मिनट पे अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में फाइनल टीम शेयर कर दूंगा। आपको करना कुछ भी नहीं, आप जिस भी वीडियो को देख रहोगे उसके टाइटल को आप क्लिक करोगे या फिर टच करोगे तो आप सीधे सीधे डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल को फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो आपका कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। तो ज्वाइन जरूर कर लेना क्योंकि यहीं पे आगे आने वाली मैचेस का भी मैं आपको कवर करूंगा, जिसमें मान लो वीडियोस नहीं भी बना रहा हूँ।
और यहीं पे मैं अपनी फाइनल टीम में आपको शेयर कर दूंगा, तो ज्वाइन होना बिल्कुल मत भूलना। टेलीग्राम सर को ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है, तो फ्री की चीज को मिस मत कर। वहीं का बात कर अपने बच्चे और प्लेयर्स की, देखो क्यू अवान को आपको अपनी जीएल की टीम में यूज करना है, जहां पे आप लाखों लोगों के बीच में खेल रहे हो ग्रैंड लीग की टीम में। यहाँ से हम हायत को भी आपको अपनी जीएल की टीम में लेकर के चले, जहां पे आपको लग रहा हो कि KWN की टीम में जीत सकती है। एफ खलील भी आपको बल्लेबाजी में फोर्थ नंबर पर आएगा, ऐसा विकेट कीपर खेल रहा है, बाकी उतना अच्छा प्लेयर नहीं है तो मैं लेकर के नहीं चलूंगा। यहाँ से कोई भी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। तारिक महमूद का रिकॉर्ड काफी अच्छा, लेकिन बॉलिंग से दो ओवर पूरा कर रहा है, बल्लेबाजी में आ ही नहीं रहा, सेवन नंबर करीब आ रहा है, तो फिलहाल के मैं लेकर के नहीं चलूंगा। बी इकबाल जो मेनली है ना बॉलर है, मेनली बॉलर है, लेकिन इस समय बॉलिंग मिल नहीं रहा, बल्लेबाजी का मौका नहीं मिल रहा है। ये मुमताज भी मेनली जो है ना बॉलर है, मेनली क्या पूरा बॉलर ही है, लेकिन नाम बल्लेबाजी में कभी भी बॉलिंग कर सकते हैं, लेकिन अभी तक इस सीजन में बॉलिंग किया नहीं है। और रनिंग ऑप्शन बात करें तो दी क्वेरेसी जो कि हर मैच आपको दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे रहा है, और बल्लेबाजी में भी पांचवें नंबर पे आ जाएगा, आपको बीस से तीस रन के बीच रन बना करके भी दे सकते हैं जब भी टीम को मौका जब भी टीम को मतलब ज़रूरत होगी, प्लस आपको दो ओवर बॉलिंग से पूरा करके देने वाला है। अब यहाँ से आपको सोचना क्या है कि शहनवाज खान भी आपको दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, एच लुकमैन भी यहाँ पे भी बॉलिंग कर रखा है, यहाँ पे दो ओवर बॉलिंग पूरा किया, तो बॉलिंग से भी इसको दो विकेट मिले, और बल्लेबाजी में भी अठारह बॉल पे तिरपन रन की पारी खेल करके दिया, किसके खिलाफ, KWN की टीम के खिलाफ। ये चीज़ को फोकस करके चलना है, यानी कि एच लुकमैन को भी आपको अपने मिनिमम मिनिमम चार से पाँच जीएल की टीम में लेकर के चलना ही चलना है। उसके बाद शहनवाज खान भी दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, बल्लेबाजी में नौवे नंबर करीब आएगा, बल्लेबाजी से आपको उम्मीदें नहीं करनी है। यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है इस्माइल खान हो गया, मोहम्मद यहाँ से तैमूर हो गया जो कि दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, तीन रियासत हो गया जो कि दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा। ये तीनों बॉलर्स को मैं लेकर के चलने लो, तीनों आपको दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देंगे। उसके अलावा देखो ये दोनों बॉलर्स भी आपको दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देंगे, लेकिन मैंने इन दोनों को दो रीजन की वजह से नहीं लिया। पहला रीजन कि मुझे लगता है KWN की टीम ये मैच हारने वाली है, तो इनके बॉलर्स उतना अच्छा परफॉर्मेंस करके दे नहीं पाएंगे। सामने की टीम के पास आसिफ खान हो गया, वाई कलीम हो गया, हमीद खान हो गया, संदीप सिंह हो गया, शुरुआती चार ऐसे बल्लेबाज हैं, और उसके पांचवें पे भी दी कुरैशी है, तो मुझे नहीं लगता ज़्यादा विकेट गिरेंगे। तो मैं यहाँ से इन दोनों प्लेयर्स को एक तो ये रीजन है कि मिस करके चल रहा हूँ, दूसरा एच सलीम आखिरी मैच से दो विकेट मिला, उससे पहले फ्लॉप हुआ, उससे पहले भी एक, एक ही विकेट मिला हुआ है, यानी कि उतना अच्छा परफॉर्मेंस करके दे नहीं पा रहा है। जाहिद अली की बात करूँ, एक ही विकेट मिल रहा है हर मैच के अंदर, मैक्सिमम मैक्सिमम इसको एक ही विकेट मिल रहा है, तो बहुत बुरी तरीके से हमें नहीं हरा पाएगा। तो ये दोनों प्लेयर्स को ऊपर आपको अपनी जीएल की टीम में यूज करके चला है। अगर आपको इकोनॉमिकल प्लेयर चाहिए हो जो कि आपको एक विकेट के करीब लेकर के दे, तो जाहिद अली को लेकर के चला। आपको विकेट का बॉलर चाहिए, अगर आपको लग रहा है कि के डब्ल्यू KWN की टीम मैच जीतने वाली है, तो आप सलीम को लेकर के चल सकते हो। बात कर अपने क्या और उसके लिए निकाल के सोच सकते हो, उसके लिए आप निकाल सकते हो यहाँ से ती रियासत को, इस्माइल खान को, ये दोनों को अपनी दो दो तीन तीन जीएल की टीम से निकाल करके इन दोनों के ऊपर रोटेशन करके चल सकते हो। बात कर अपने क्या के बारे में जो कि स्मॉल लीग टीम के लिए बहुत जरूरी है। मैं किसको बनाऊंगा उससे पहले देखो मैं अपने पूरे पैसे जो है ना इस मैच के अंदर इलेवन चैलेंजेस पे लगा रहा हूँ। रीजन यहाँ पर आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है सबसे ज्यादा आपको लो एंट्री फीस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे कहने पर एक बार आपने हजार रुपये लगाओ, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस रुपये।
दस हज़ार रुपये लगाओगे तो बिना हारी आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ फैंद्री फीस रुपये। उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट जो बोनस के भी पैसे को यूज़ करने को मिलेगा। इलेवन चैलेंजेस आपका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जो अभी का भी वहाँ से डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं भी इस मैच के अंदर अपने पूरे पैसे जो है ना इलेवन चैलेंजेस भी लगाने वाला हूँ। मैं भी मैं कैप लेकर के चलने वाला हूँ यहाँ से आसिफ खान को, क्योंकि मुझे लगता है कि आसिफ खान चल गया तब भी हम जीत जाएंगे, वाई कलीम चल गया तब भी जीत जाएंगे और IGM की टीम के जीतने के भी चांस ज़्यादा है, तो यहाँ पे मैंने रिस्क लेकर के चला हुआ हूँ। वीसी यहाँ से मैं सेफ लेकर के चल रहा हूँ अमीर हमजा को। उम्मीद है दोस्तों एक प्ले का पूरा एनालिसिस बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो और जाने का लाइन पास जाने का तो हमारी खुद की फाइनल टीम से हो टेलीग्राम से को ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में अक्सर सबसे ऊपर पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा, क्योंकि टेलीग्राम सर पर ही मैं अपनी फाइनल टीम शेयर करूंगा, तो वहां पर ज्वाइन जरूर हो जाना, क्योंकि इस टीम में चेंजेस जरूर होंगे, चेंजेस जरूर होंगे। उसके बाद फाइनल टीम टेलीग्राम पे ही मिलेगी। उसके अलावा अगर आपको इलेवन चैलेंजर्स या फिर स्पोतेसी या फिर कुबेरा ऐप से लेकर के फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम आए तो बिना कुछ सोचे हमारे इंस्टाग्राम पे एक मैसेज कर देना। हमारे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। एक घंटे के अंदर जो भी प्रॉब्लम होगा उसका सॉल्यूशन करके दे दूंगा।